नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Loom Solar कंपनी के एमपीपीटी टाइप के सोलर चार्ज कंट्रोलर की और smarten कंपनी के नए 50 एम्पियर के एमपीपीटी टाइप के सोलर चार्ज कंट्रोलर की। smarten कंपनी में पहले आपको 12 वोल्ट और 24 वोल्ट के सिस्टम के लिए 30 एम्पियर करंट रेटिंग का ही सोलर चार्ज कंट्रोलर देखने को मिलता था, लेकिन अभी इन्होंने अपग्रेड कर दिया है और अभी आपको ये 50 एम्पियर करंट रेटिंग के साथ में मिलता है। तो दोनों ही सोलर चार्ज कंट्रोलर जो हैं वो single battery और डबल बैटरी के लिए बनाए गए हैं। अगर आपके पास में single battery का सिस्टम है तो भी आप ले सकते हैं और डबल बैटरी का सिस्टम है तो भी आप इन दोनों में से ही कोई भी सोलर चार्ज कंट्रोलर ले सकते हैं। लेकिन दोनों ही सोलर चार्ज कंट्रोलर की कीमत में काफ़ी अंतर है और इनके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में काफ़ी अंतर है। तो सबसे पहले बात करते हैं single battery के लिए। तो यहाँ पर smarten कंपनी वाला जो है उसके ऊपर आप सिर्फ 800 वोल्ट तक के ही पैनल लगा सकते हैं single battery पर, और उसकी जो वीओसी रेंज है वो 50 वोल्ट है। तो यहाँ पर 50 वोल्ट की वीओसी रेंज हालांकि काफ़ी सही है। जो मार्केट के अंदर आपको पैनल मिलते हैं 375 वोल्ट के या 440 वोल्ट के, तो उनकी जो वीओसी रेंज रहती है वो 45 वोल्ट यानी कि 45 वोल्ट से लेकर 50 वोल्ट तक रहती है। तो यहाँ पर अगर आप इनमें से कोई भी पैनल खरीदते हैं तो उसके लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन 800 वोल्ट के अंदर आप 440 वोल्ट के दो पैनल नहीं लगा पाएंगे। तो यहाँ पर 375 वोल्ट के या 390 वोल्ट के दो पैनल आपको लगाने पड़ेंगे। वहीं Loom Solar कंपनी वाले की बात करें तो वहाँ पर उसके अंदर आपको सिर्फ 40 एम्पियर करंट रेटिंग का ही सोलर चार्ज कंट्रोलर देखने को मिलेगा और single battery के ऊपर आप सिर्फ 600 वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इसका प्लस पॉइंट है वीओसी रेंज के अंदर। यहाँ पर आपको 36 वोल्ट से लेकर 100 वोल्ट तक की वीओसी रेंज देखने को मिलती है। तो यहाँ पर अगर आप दो पैनल को भी सीरीज में कनेक्ट करके इसके लगा देते हैं single battery पर, तो भी यह आपकी बैटरी को चार्ज कर देगा। तो यहाँ पर जिसको ये 440 वोल्ट के पैनल खरीदने हैं उसके लिए ये सोलर चार्ज कंट्रोलर काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा और कंपनी ने भी यही सोचते हुए इस सोलर चार्ज कंट्रोलर को लॉन्च किया है, क्योंकि Loom Solar कंपनी के अंदर आपको बाईफेशियल और हाफ कट जो solar panel मिलते हैं उनकी वीओसी रेंज 50 वोल्ट के करीब है। तो उनको सपोर्ट करने के लिए मार्केट में भी दूसरी कंपनी के अंदर जो एमपीपीटी टाइप के भी सोलर चार्ज कंट्रोलर आते थे वो सिर्फ 45 वोल्ट की वीओसी तक को ही सपोर्ट करते थे। हालांकि आशा पावर कंपनी के अंदर जो सोलर चार्ज कंट्रोलर आते हैं जो कि Loom Solar कंपनी वाले के जैसे ही हैं, या यूँ कहें कि Loom Solar कंपनी वाला solar charge controller Asha power company वाले के जैसा है, तो उनकी जो वीओसी रेंज है वो काफ़ी हाई रहती है। हमने भी पहले नियॉन 80 इनका मॉडल ख़रीदा हुआ है और वो परफेक्टली वर्क करता है। हालांकि जो नियॉन 80 है उसकी हमने सेपरेट वीडियो बनाई है, वो एक बैटरी से लेकर चार बैटरी के ऊपर आप लगा सकते हैं।
और जो Loom Solar कंपनी वाला है ये सिंगल और डबल बैटरी के लिए है। तो सिंगल बैटरी पर अगर आपको ज़्यादा पैनल लगाने हैं तो आप smarten कंपनी वाला ले सकते हैं और smarten कंपनी वाला Loom Solar वाले से आपको सस्ता ही मिलता है। लगभग पाँच हज़ार रुपये में आपको smarten कंपनी वाला मिल जाता है और Loom Solar वाला लगभग छः से साढ़े छः हज़ार रुपये करीब आपको ये मिलता है। डबल बैटरी की बात करें तो 1800 वोल्ट तक के पैनल आप smarten कंपनी वाले की मदद से लगा सकते हैं, लेकिन उसकी वीओसी रेंज सिर्फ 85 वोल्ट तक की ही है। तो आप वहां पर 50 वोल्ट की वीओसी वाले पैनल को सीरीज में करके नहीं लगा सकते हैं, आपको सभी पैनल पैरेलल में लगाने होंगे। तो ये उसका थोड़ा सा ड्रॉबैक मेरे को लगा। हालांकि वैसे कोई दिक्कत नहीं होती है, आप पैरेलल में भी कनेक्शन करेंगे तो आउटपुट जो आपको मिलती है वो उतनी ही मिलेगी। और यहाँ पर जो Loom Solar कंपनी वाला है इसकी वीओसी हमने बताई थी 100 वोल्ट की है, लेकिन यहाँ पर आप सिर्फ 1200 वोल्ट तक के ही पैनल इसके ऊपर लगा पाएंगे। तो यहाँ पर जो सोलर पैनल की सपोर्ट करने की जो कैपेसिटी है उन दोनों में काफ़ी डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और प्राइस रेंज में भी यहाँ पर हज़ार रुपये का डिफरेंस है। लेकिन अगर आप हाई वीओसी रेंज वाला और एक बढ़िया सोलर चार्ज कंट्रोलर चाहते हैं तो आप Loom Solar कंपनी वाला ले सकते हैं। और अगर आप एक बजट फ्रेंडली और ज़्यादा पैनल सपोर्ट करने वाला सोलर चार्ज कंट्रोलर लेना चाहते हैं तो आप smarten कंपनी वाला ले सकते हैं। दोनों की ही लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप इन्हें परचेज कर सकते हैं। और इसके अलावा मार्केट में आपको कई कंपनियों के सोलर चार्ज कंट्रोलर मिलते हैं, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, आशा पावर कंपनी के, ईथन कंपनी के और एमरूट कंपनी के, तो वो भी आप खरीद सकते हैं अगर आप खरीदना चाहें तो। लेकिन जो सबसे बढ़िया और बजट फ्रेंडली जो सोलर चार्ज कंट्रोलर है वो यही दो सोलर चार्ज कंट्रोलर हैं। अगर इसके अलावा आप किसी और सोलर चार्ज कंट्रोलर के बारे में या और किसी बैटरी सिस्टम के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछें। और अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।